देखो अगला प्रेशन संख्या 4, चौता प्रेशन दे रखा है, ठीक है, पढ़ो ज़रा इस प्रेशन को, एक दुईघात बहुपत के अधिक से अधिक शुन्यकों की संख्या होगी, देखो मैंने किलिरली बताया था, इस स्टार्टिंग में ही, जब हमने पढ़ा है था, कि देखो ग्राब बना के भी दिखाया था मैंने, ठीक है, तो अगर मेरे पास एक लीनियर रैखिक, एक रैखिक वहुपत होगा, तो उसका एक ही शुन्यक होगा या नहीं, एक ही शुन्यक निकलेगा एक, शुन्यक की संख्याई यह जो यहां लिख्खा हुआ है, यह क्या है शुन्यक, ठीक है, कितना होगा, एक, यहां पर कितने शुन्यक होंगे, दो, ठीक है, यहां कितने शुन्यक है, दो, यहां पर दो जगए टच कर रहा है, एक्स पर, एक्स पर दो जगए प्रतिछेद कर रहा है, और यहां पर एक जगए प्रतिछेद कर रहा है, और यहां प तो इगात, बहुपत, तो इगात में किसी जीरो ओंगे, दोई भात में दो जीरो होँगे, और रेखिक में एक जीरो होगा, तो हमारा प्रेशन क्या है? जौथा हमारा प्रेशन अब पू cast कि रा है के तो x paravar minus 1, क्या है, x paravar minus 1, तो x क्या है, एक rate ek वहुपत है, तो rate ek वहुपत में क्या होगा, एक एक शोन्यक निकलेगा उसका, क्या निकलेगा, एक इस शोन्यक, अब देखो minus 1 रख दो, x की जारी प्लस 1, तो यिये क्या हो जाएगा दो जेरो, 1 से 1 कट जाएगा 0 तो 0 हो गया minus 1 इस तरीके से अगर हमारे 2 दे रख्या होंगे तो अगर इसी तरीके से यह दिया होता कि x square minus 1 बरावर 0 रख लो तो x square minus 1 का square x plus 1 x minus 1 ऐसे लिख सकते हैं बरावर 0 लिख सकते हैं तो x के क्या आगे एक 1 आगया और एक minus 1 आगया एक 1 आगया और एक minus 1 आगया है ना बिटा तो यह 0 आगे 2 तो इस तरीके से 0 आगे हम चेक कर लेते हैं घाट जितनी दे रख्योंगे दो घाट दे रख्योंगे तो 2 शुन्नेक होंगे 3 गाट दे रख्योंगे सुन्यकोंगे answer clear